राजधानी पटना में पूर्वमध्य रेल दानापूर्वमंडल के पटना जंक्षन पर रेल राजमंत्री मनोज सिन्हा ने दो स्वचालित सीडियों याने की एक स्क्लेडर्स का उधगाटन किया इस कारिक्रम में केंद्रिय मंत्री गिराज सिंग और राज सरकार के मंत्री विजय सिन्हा भी मौजूद रहे जिसमें मनोज सिन्हा ने कहा कि बिहार में रेल सुविधाएं बड़ी है कई परियोजनाओं पर काम पूरा हो चुका है और कई योजनाओं पर काम चल रहा है रेल राजमंत्री ने कहा कि रेलवे के छेत्र में कई बड़ी परियोजनाओं पर भारतिय रेल ने काम पूरा कर लिया है पटना में बना दीगा पुल इसमें काफी महत्वपूर्ण है मुंगेर का पुल पूरा हो चुका है और मोकामा में भी पुल का काम चल रहा है पिछले चार सालों में हमने जिस तरह से काम किया है उससे पहले स्थिती बुरी थी जिस तरह से पूर्व मध्य रेल ने अपनी पंक्चुएलिटी सुधारी है या खासतोर पर दानापूर मंडल में सराहनिया है उन्होंने कहा कि मोकामा की बंद पड़ी फैक्टरी की जमीन पर रेलवे की फैक्टरी लगाई जाएगी दानापूर मंडल की सभी DMU को MU रैंक में चलाया जाएगा साथी साथ पटना जंक्शन पर लगातार बढ़ रही सुविधाओं का भी उन्होंने जिक्र किया और दो एक्सकलेटर के सिलन्यास कर उस पे खुद चड़ कर भी चेक किया साथी साथ जो बुजर्ग यात्री हैं उन्हें बहतर सुविधाओं मोहया कराने की बात भी कही